Hello Friends, मैं डॉक्टर स्मिता आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी के साथ mucormycosis या Black Fungus kya hai, ये क्यों होता है, ये कैसे होता है, उसका क्या-क्या symptoms है, उसको कैसे हम prevent कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। मेरे साथ बने रहिए दोस्तों एंड तक, ये क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Black Fungus या mucormycosis ये आजकल बहुत ज़्यादा कॉमनली सुनने को मिलता है और बहुत ज़्यादा लोग पैनिक में रहते हैं, सोच रहे हैं ये जो पैंडमिक चल रहा है कोरोना के, तो ये Black Fungus भी एक पैंडमिक है या क्या है, बहुत ज़्यादा उनके मन में डाउट है। लेकिन दोस्तों ये Black Fungus pandemic नहीं है। ये Black Fungus हमारा सदियों से हमारे साथ रहता था, अभी भी हमारे साथ है, लेकिन पहले हमें इतना उसके साथ कुछ प्रॉब्लम नहीं होता था। आजकल बहुत ज़्यादा हो रहा है क्योंकि आजकल हमारा जो आफ्टर कोविड जो ट्रीटमेंट रहता है, हम अगर हॉस्पिटलाइज हो जाते हैं, अगर ट्रीटमेंट के दौरान हमें बहुत ज़्यादा स्टीरॉयड दिया जाता है हमें ठीक करने के लिए, तो इसके चलते हमारा इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा लो हो जाता है और हमें ये Black Fungus इजीली अटैक करता है। क्योंकि ये Black Fungus या mucormycosis ये एक अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन है, अपॉर्चुनिस्टिक फंगस है। तो जहाँ पे इम्यूनिटी लो हो जाता है ये वहाँ पे अटैक करता है। ये कोई नया नहीं है और इसका नाम Black Fungus है, लेकिन ये वाइट इन कलर है। जब ये किसी चीज़ पे उसका इन्फेक्शन होता है या फिर ये इसका कॉलोनी डेवलप करते हैं, तो इस चीज़ को उस चीज़ को वो वो डेड कर देते हैं, जिसके वजह से वो वाला एरिया ब्लैक डिस्कलरेशन हो जाता है और हम उसको कॉमनली Black Fungus बोलते हैं या फिर mucormycosis बोलते हैं। ये कहाँ पाया जाता है दोस्तों? ये कॉमनली मिट्टी में पाया जाता है। हमारे जो सले सड़े गड़े जो रहते हैं पत्ते या पेड़ होता है, हमारा जो खराब हो गया फ्रूट्स एंड वेजिटेबल रहता है, या फिर ब्रेड में, ये वेरी कॉमनली इसी चीज़ में पाए जाते हैं। और ये कॉन्टेजियस नहीं है दोस्तों, ये छूने से नहीं फैलता, लेकिन अगर आपका हाथ इस फंगस के ऊपर लग जाए और बाय मिस्टेक वो हाथ आप अपने मुंह के से लगा लिए, कोई खाना खा लिया बिना हाथ धोए या फिर नोज़ के नोज़ को टच कर लिया, तो ये वाला फंगस आपके मुंह में और या फिर नोज़ के अंदर वो चला जाता है और वहाँ पे अपना कॉलोनी डेवलप करता है। ये आ, का किस पेशेंट में ज़्यादा पाया जाता है? दोस्तों, ये पहले से भी था, जो हमारे इम्यून कंप्रोमाइज्ड पेशेंट है, जैसे हमारा एचआईवी पेशेंट, एड्स पेशेंट या हमारा जो कैंसर पेशेंट होते हैं, जो जिनको हम केमोथेरेपी दिया जाता है या फिर जो ऑर्गन ट्रांसप्लांट कराते हैं या जो जिनका शुगर कंट्रोल पे नहीं होता है और जो स्टीरॉयड से बहुत दिनों से स्टीरॉयड पे हैं, वो लोग बहुत ज़्यादा उनका इम्यूनिटी लो रहता है, वो इम्यून कंप्रोमाइज्ड होते हैं और ये जो फंगस है वह उन लोगों पे बहुत ज़्यादा अटैक करता है। लेकिन आजकल जो कोविड के कोरोना के बाद हम हमारे ट्रीटमेंट के लिए हम हॉस्पिटलाइज होते हैं, तो हॉस्पिटलाइज होने के बाद हमें ठीक करने के लिए हमें स्टीरॉयड दिया जाता है। तो स्टीरॉयड देने के बाद हमारा इम्यून बहुत ज़्यादा सप्रेस हो जाता है और हम prone for that fungal infection को हो जाते हैं। या फिर हमें जो बहुत दिन तक हम हॉस्पिटलाइज रहते हैं, हमें वेंटिलेटर पे रखा जाता है, जो अनस्टेरिलाइज्ड मास्क है या फिर ट्यूब्स रहता है, उसमें भी ये फंगस पाया जाता है। वो बहुत टाइम तक अगर आपको ऑक्सीजन चलता है या फिर आप वेंटिलेटर पे रहते हैं तो ये वाला फंगस आपको अटैक होने का बहुत ज़्यादा चांसेस है। या फिर जो ऑक्सीजन ह्यूमिडिफिकेशन के लिए वाटर यूज होता है, तो वो वाटर अगर टैप वाटर में वो भर देते हैं उसमें, तो इसके वजह से भी वो फंगस हमारे नोज़ के थ्रू अंदर जाता है और आफ्टर द कोविड हमें वो इन्फेक्शन होता है। इन पेशेंट के मन में हमेशा लगा रहता है कि हमें अभी कोरोना हो गया है तो हम क्या Black Fungus के डिजीज़ से अगेन हम अगेन सफ़र करेंगे? नहीं दोस्तों, Black Fungus सिर्फ 95% पेशेंट जो हॉस्पिटलाइज हुए हैं और उनका स्टीरॉयड बहुत दिन तक चला है या फिर उनका डायबिटीज़ अनकंट्रोलेबल हो गया है और वो स्टीरॉयड के वजह से या फिर स्टीरॉयड के अब्यूज़ के वजह से आपका इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा लो हो गया है, तो इसके चलते हमें Black Fungus होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। लेकिन अगर आप आ, हर कोई पेशेंट जो कोविड से आ, अभी ट्रीटमेंट होके वो अच्छे हो गए हैं, कोविड से रिकवर हो गए हैं, वो Black Fungus के लिए प्रोन नहीं है। अगर आपके डायबिटीज़ हाई है या फिर आप हॉस्पिटलाइज है, वही लोग ही वो Black Fungus के बहुत ज़्यादा प्रोन रहते हैं। There are so many varieties of mucormycosis. जैसे हमारा राइनो सेरिब्रल mucormycosis जो बहुत ही ज़्यादा कॉमन है और वो राइनो मतलब नोज़ एंड सेरिब्रल मतलब ब्रेन को अटैक करता है और ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन है, जिससे हमें क्या symptoms मिलता है, नोज़ में स्टफीनेस, नोज़ में blood discharge, watery discharge, along with that some black colour discharge वहाँ से हमें मिलता है नोज़ से। नोज़ के अंदर हमें ब्लैक कलर का पैचेस दिखाई देता है और हमारा अपर पैलेट में भी ब्लैक ब्लैक पैचेस दिखाई देता है और वो धीरे से आंख में अटैक करता है और थोड़ा ऊपर जाके वो ब्रेन में अटैक करता है और ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन है हमारा जो राइनो सेरिब्रल mucormycosis. सेकेंड वैरायटी रहता है पल्मोनरी mucormycosis जो डायरेक्टली लंग्स को अटैक करता है और लंग्स का symptoms जैसे खांसी होना, फीवर होना, ब्रीथलेसनेस होना, चेस्ट में पेन होना, उसके साथ जो डिस्चार्ज आता है मुंह के थ्रू वो ब्लैक कलर का रहना, ये सभी रहता है पल्मोनरी mucormycosis में। हमारा क्यूटेनियस mucormycosis में हमारा स्किन अफेक्ट होता है एंड हमारा जो है गैस्ट्रो इंटेस्टिनल mucormycosis में हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम अफेक्ट होता है। तो इसी तरह के so many varieties of mucormycosis रहते हैं। तो हम उसको कैसे diagnose करें, कैसे हम कैसे जाने कि हमें mucormycosis हुआ है? तो हमें वो एक ही उपाय है, वो है एमआरआई। एमआरआई हमें, हम फेशियल एमआरआई कराते हैं तो हम कंफर्म हो जाएंगे, नहीं तो अगर हम नाजल एंडोस्कोपी कराते हैं या फिर हम बायोप्सी कराते हैं तो ये सभी से हमें मालूम हो जाता है कि हमें अभी mucormycosis या Black Fungus हुआ है। तो क्या क्या symptoms रहेगा दोस्तों जिससे हमें मालूम होगा कि हमें अभी mucormycosis या Black Fungus हुआ है। तो Black Fungus या mucormycosis का जो symptoms रहता है, जब आपका कोविड के बाद आप हॉस्पिटल से घर आए, बहुत दिन हॉस्पिटल में आप रहे या फिर घर पे आप ट्रीटमेंट हुए, बहुत दिन तक आप स्टीरॉयड लिए हैं, लिए हैं तो आपको क्या-क्या symptoms आता है दोस्तों? आपका नोज़ में स्टफी नोज आपको फील होगा, नोज़ आपका ब्लॉक रहेगा, आपका नोज़ में डिस्चार्ज आएगा, नोज़ का डिस्चार्ज में वाटरी डिस्चार्ज के साथ आपका कुछ ब्लैक कलर का डिस्चार्ज रहेगा और आपका वो ब्लड डिस्चार्ज हो सकता है और उसमें भी ब्लैक कलर का डिस्चार्ज आ सकता है। आपके नोज़ के अंदर और हमारे अपर पैलेट में ब्लैक ब्लैक स्पॉट्स आ सकता है। आपको ये सी साइनस एरिया में बहुत ज़्यादा पेन लगेगा, आपको नोज़ में पेन लगेगा, आपका आंख में सूजन आएगा, आपको आंख में बहुत ज़्यादा स्वेलिंग होगा और आंख रेड हो जाएगा आपका और आ, आपका आंख का जो विज़न है वो कम हो जाएगा और जो आई बॉल का मूवमेंट है वो रेस्ट्रिक्ट हो जाएगा। आपका आईलिड्स में टोसिस हो सकता है और थोड़ा ऊपर जाएगा जाने जाता है तो आपका ब्रेन भी अफेक्ट होता है। तो ये सभी symptoms आपको अगर रहता है तो immediately rush to the hospital. Covid के बाद आप घर आए हैं या फिर कोविड के दौरान आप घर पे ट्रीटमेंट हो रहे हैं या फिर आपका डायबिटीज़ कंट्रोल नहीं हो रहा है कोविड के बाद, तो उसके साथ अगर आपको ये ये symptoms अभी रहता है, आपका एक साइड आपको या फिर बोथ साइड आपका आ, म, हमारा जो सेंस आपको नमनेस फील होगा, ये सभी symptoms रहता है तो immediately rush to the hospital. क्या होता है दोस्तों, ये Black Fungus बहुत फास्ट ग्रो करता है और हमें टाइम नहीं मिलता है कुछ आ, वो ट्रीटमेंट घर बैठ के करने के लिए और हमारे बॉडी के साथ कुछ एक्सपेरिमेंट करने के लिए। तो आपके कोविड के बाद अगर यही सभी symptoms रहता है तो immediately rush to the hospital, आपको डॉक्टर के साथ मिलना है, घर में सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट हंड्रेड पेशेंट अगर Black Fungus से पीड़ित है तो फिफ्टी परसेंट मोर्टेलिटी रेट है, फिफ्टी परसेंट डेथ हो जाता है अगर आप सही टाइम पे सही ट्रीटमेंट नहीं किया तो। तो आपके बॉडी के साथ आपको आ, ये नहीं करना है एक्सपेरिमेंट, आपको immediately rush to the hospital. आपको अभी मालूम हुआ इमीडिएटली, जब आपको symptoms आए immediately rush to the hospital. तो इससे हम अर्ली स्टेज में बच सकते हैं, नहीं तो हमें कोई भी ऑर्गन हमें रिमूव करना पड़ता है या फिर डेड डेड हो जाता है।
अभी मैं आपको प्रिवेंटिव बताऊंगी दोस्तों, हम कैसे उसको प्रिवेंट कर सकते हैं। जब हम कोरोना से फ्री हो गए, कोरोना ट्रीटमेंट के बाद हमें कोरोना सभी चला गया है, symptoms हमारा कुछ नहीं रहा है, तो हम कैसे mucormycosis को prevent कर सकते हैं। हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, पहला थिंग हमें वो स्टीरॉयड को बंद करना है। सेकेंड थिंग हमारा वो डायबिटीज़ को कंट्रोल पे लाना है जो स्टीरॉयड के वजह से बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, या फिर हम पहले से ही डायबिटिक हैं तो उसको डायबिटीज़ को हमें कंट्रोल पे लाना है जैसे तैसे करके। थर्ड थिंग हमें मिट्टी से दूर रहना है। हमें पेड़, फोर्थ है हमारा पेड़ एंड पौधों से हम थोड़ा दो मंथ तक प्यार नहीं करेंगे, उनसे दूर रहेंगे। अगर हमें गार्डनिंग करना है, बहुत ज़्यादा हमारा वो पैसा है गार्डनिंग करना या फिर मिट्टी में हमारा पैसा है वो करना, तो हम ग्लोव्स लगा के कर सकते हैं अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो बिल्कुल भी ना करें। एटलीस्ट टू मंथ्स तक आपको गार्डनिंग या फिर मिट्टी से दूर रहना है। उसके बाद आपको खाना दोस्तों बहुत ज़्यादा वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स का उपयोग करना है, फ्रेश खाना खाना है, फ्रेश वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स लेना है, बासी आइटम कुछ भी नहीं लेना है। ब्रेड एंड जो सड़ गया है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल उससे दूर रहना है। साफ सफाई का बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। आप जो भी कपड़ा पहनते हैं, आपका बेडशीट, आपका पिलो कवर, आपका ब्लैंकेट, वो उस सभी को आपको साफ करना है अच्छी तरह से डेटल पे और सनलाइट पे सुखाना है। आपको डेली डेली सनलाइट पे एक एक घंटे के लिए वो खड़ा रहना है सनलाइट पे, एटलीस्ट एक घंटा, मिनिमम एक घंटा आपको खड़ा रहना है सनलाइट पे। आपको पानी बहुत ज़्यादा पीना है, दस से बारह ग्लास का पानी आप पी सकते हैं। इसके बाद अगर आपको जो मैंने symptoms बताया वो symptoms आपके दिखाई देता है बॉडी में, तो immediately rush to the hospital, और उसका कोई उपाय नहीं है। घर पे बैठ के उसका ट्रीटमेंट मत करिए दोस्तों। कुछ भी symptoms आपको मालूम होता है, कुछ भी थोड़ा सा भी मालूम होता है तो आप हॉस्पिटल को इमीडिएटली जाइए और डॉक्टर से मिलके आपका ट्रीटमेंट कराइए। आशा करती हूँ दोस्तों मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो आपके फ्रेंड एंड रिलेटिव के साथ इसको शेयर करिए, मेरे channel को सब्सक्राइब करिए दोस्तों। मिलते हैं इसी तरह से नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तब तक के लिए eat healthy, be healthy. Thank you.